नमस्कार स्वागत है आपका समाचार एक्सप्रेस में मैं आपके साथ नेहा वर्मा पुरानी कहावत है कि जूट पर कितने ही परदे डालो लेकिन सच को छिपाया नहीं जा सकता ऐसा ही एक शिक्षन संस्थान है जो जूट पर लगातार परदे ढखने की कोशित तो कर रहा है लेकिन सचाई है जो छिपने का नाम नहीं ले रही एक सच को छिपाने के लिए भले ही जूट पर जूट बोलते रहे लेकिन एक दिन सच बाहर जरूर आ जाता है यह किस्सा आजकल करनाल की डीवीपीजे कॉलेज चर्चा का लगातार विश्ये बनता जा रहा है सबसे रोचक बात यह है कि इस कॉलेज में इंस्पेक्शन करने आए कुर्शेटर युनिवरस्टी के डीन ओफ कॉलेज भी विवादों में घिरते जा रही है कैसे और क्यूं यह हम आपको इस खबर में बताने जा रहे हैं इसलिए लगातार जुड़े रहेगा समाचार एक्सप्रेस पर हमारे साथ और इसे लगातार शेयर करना ना भूले क्योंकि जिस सिक्षन संस्थान में सच्चाई का पार्ट पढ़ाया जाता हूँ यदि उसी सिक्षन संस्थान में मौजूद रहने वाले प्रिंसिपल जूट बोलकर या फिर सरकार से फ्रोड करके कोई भी कार्य करते हों तो आप सोच सकते हैं क्यों सिक्षन संस्थान में चातर क्या सीखते होंगे क्योंकि करनाल का डिएवी पीजे कॉलेज जो नगर निगम के कारिया लेके निकट पड़ता है आज कल चर्चा का विश्य बना हुआ है हमने आपको पहले दिखाया था और बताया भी था कि कैसे डिएवी पीजी कॉलेज शिक्षन संस्थान ने जू आपको फिर से बता देते हैं कि माजरा था क्या हमने कुछ दिन पहले डिएवी पीजी कॉलेज को लेकर एक खबर आपको दिखाई थी जिसमें हमने आपको बताया था कि किस तरह इस कॉलेज में गर्ल्स होस्टल की बजाएं वहां पर कोमर्स एंड मैनेजमेंट ब्लोग च किया था जिसमें कॉलेज के प्रिंसिपल डॉक्टर रामपाल सैनी नी समाचार एक्सप्रेस के सामने यह खुलासा किया था कि फिलहाल इस ब्लोग का यूस किया जा रहा है यहां कल्चर प्रोग्राम भी होते हैं उन्होंने यह भी कहा था कि निकट भविश्य में इसे गल् गल्स होस्टल बनाया जा सकता है लेकिन कॉलेज के प्रिंसिपल डॉक्टर रामपाल सैनी का सफेज जूट पकड़ा गया हमने आपको खबर में दिखाया था कि किस तरह से यूजी सी से लाको रुपे की ग्रांट गल्स होस्टल के निर्मान को लेकर ली गई गल्स होस्टल में इंस्पेक्शन टीम को होस्टल से संबंदित सारा समान तक दिखाया गया इसके लिए बकायदा कुर्शित यूनिवस्ट्री के डीन ओफ कॉलेज ने बकायदा इस गल्स होस्टल की वीडियो ग्राफी तक करवाई थी लेकिन अब बड़ी खबर यह आ रही है कि जिस डी की ऐसा होना जरूरी था सरकारी ग्रांट से बनने वाले निर्मान के लिए बिल्डिंग का नक्षा निगम के कार्याले में दाखिल करना बेहद ही जरूरी होता है हम इस नक्षे को लेकर बकाइदा प्रशासनी कदिकारियों से बाचित करेंगे कि क्या ऐसा संभव है कि बिना नक्षे के बिल्डिंग बनाई जाए हमने इस मामले में कनाल के डिसी जिनके पास नगर निगम का भी जिम्मा है उनसे संपर्क करने का परियास किया था लेकिन उनसे संपर्क नहीं हो पाया था इसलिए हम आगे उन से संपर्क करके इसका जवाब जरूर मागेगे लेकिन समचार एक्सप्रेस ने जब इस मामले को परमुकता से उठाया तो कॉलेज के प्रिंसिपल डॉक्टर राम पाल सैनी ने अपने सफेज जुट को छिपाने के लिए कुर्शेतर उनिवस्टी के डीन ओफ कॉलेजिस को पत्र लिखा कि उनके कॉलेज में चात्राएं आई ही नहीं इसलिए हमने चात्रावास को कोमर्स ब्लोक में तबदिल कर दिया हम आपको यह भी बताने जा रहे हैं कि कुर्शेतर उनिवस्टी के डीन ओफ कॉलेजिस को यह पत्र तब लिखा गया जब समाचार एक्सप्रेस ने डीएवीपीसी कॉलेज के प्रिंसिपल डॉक्टर रामपाल सेनी के जूट का परदा फाश कर दिया आपको भी पता लगना चाहिए कि सच कौन बोल रहा है और जूट कौन अब आपको सुनवाते हैं कुर्शेतर उनिवस्टी के डीन ओफ कॉलेजिस रजनी शर्मा की वह आवाज जिसमें वह खुद सविकार कर रहे हैं कि प्रिंसिपल की यह चिठी बाद में आई जब हमने उनसे यह पूछा कि यह घाल में नहीं तो और क्या है तो उन्हों ने भी इसे बकायता सविकार किया आप भी सुनए कुर्शेतर उनिवस्टी के डीन ओफ कॉलेजिस रजनी शर्मा की बाचित जो उन्होंने समाचार एक्स्प्रेस के एमडी अनिल लामा को बताई अलो शर्मा जी एक चीज बिता ते कि क्या इन्होंने जैसे आपने लेटर जो लिख दिया है क्या इससे पहले इन्होंने कोई लेटर लिख के आपसे युजीजी से पर्मीशन लीती कॉमर्स ब्लॉक मेनेजमेंट चलाने की किसे युजीजी से या डिन ओफ कोलिज आपसे या कुछेतर लिख से कोई पर्मीशन लीती नो ने जबी अम इसको कॉमर्स ब्लॉक मेनेजमेंट बढा रहे हैं आपने सुन लिया कि कुछेतर उनिवस्ट्री के जीन ओफ कॉलेजिस रजनीश शर्मा ने साफ साफ कहा है कि चिठी बाद में आई है पिछली खबर में हमने खुलासा किया था कि कुर्शितर उनिवस्ट्री के दीन ओफ कॉलेजिस ने कहा था कि वह कॉलेज को इस बाबत पत्र लिखेंगे तो कुर्शितर उनिवस्टी के दीन ओफ कॉलेजिस रजनिश शर्मा ने हमें साफ कर दिया है कि उन्होंने कॉलेज से स्पष्टि करण मांग लिया है सवाल कुर्शितर उनिवस्टी के दीन ओफ कॉलेजिस पर भी उच्छे हैं क्योंकि DAVPJ कॉलेज में बनाए गए चात्रावास की बिल्डिंग में बने चात्रावास की इंस्पेक्शन करीब 7 महीने पहले हुई थी उसके बाद कॉलेज को N.O.C. दी गई लेकिन कुर्षेतरी उनिवस्टी के डीन ओफ कॉलेजिस को बाद में पता लगाना चाहिए था क कि महां चात्रावास चल भी रहा है या नहीं कुर्षेतरी उनिवस्टी के डीन ओफ कॉलेजिस ने तो इसका पता नहीं लगाया लेकिन समाचार एक्सप्रेस की टीम स्चोरी कवर करने के लिए जब डीएवीपीजी कॉलेज करनाल पहुंची तो अचानक छीपा हुआ सच बहार आ गया अब यूजी सीकों कॉलेज के प्रिंसिपल डॉक्टर रामपाल सैनी से पूछना चाहिए कि आखिर तथे क्यों छिपाए गए जब छात्रावास में छात्राए रहने के लिए आई ही नहीं तो कुर्षेतरी उनिवस्टी के डीन ओफ कॉलेजिस से इंस्पेक् ही क्यों गया साफ दिख रहा है कि कॉलेज के प्रिंसिपल डॉक्टर रामपाल सैनी सही तत्यों को छिपाते हुए यूजी सी और कुर्षेतर उनिवस्टी की आखों में धूल जोकने का काम कर रही हैं क्योंकि छात्रावास के नाम पर 50 लाग से उपर की कॉलेज ने यूज प्रिंसिपल डॉक्टर रामपाल सैनी ने केवल कंप्लीशन सर्टिफिकेट हासिल करने के लिए यूजी सी और कुर्षेतर उनिवस्टी के डीन आफ कॉलेजिस को मुर्ख बना दिया इस बात की पड़ताल होनी चाहिए कि ग्रांट कब दी गई कब छात्रावास बना और कं समान दिखाकर वीडियोग्राफी करवाई गई थी उसके बिल कहां है वह बैड कहां से लाए गए थे क्या छात्रावास में लाया गया समान किराय पर था अब उसका ओडिट करने की जरूरत है कुर्षेतर उनिवस्टी के जीन आफ कॉलेजिस रजनी शर्मा भी सवालों के खेरी में हैं क्योंकि वैं यूजिसी द्वारा नियुक्त किये गए थी उन्होंने क्या यूजिसी को किये गए इस फ्रोड की सूचना दे दी है या नहीं इस पर समाचार एक्सप्रेस की निगाहें ठीकी है नवंबर 2017 तथा इसी साल जन्वरी और फर्वरी में डिएवी प समाचार एक्सप्रेस को क्योंकि हम छिपाते नहीं दिखाते हैं तो बने रहीएगा हमारे साथ समाचार एक्सप्रेस पर ऐसे ही लेटिस्ट खबरे पाने के लिए समाचार एक्सप्रेस को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें इस खबर को अधिक से दिक शेर जरूर करें J.B.D. Banquets लाए है, incredible marriage palace, Rajgharana, and the finest banquet hall, Jyoti Garden. World-class catering, century air condition, lush green lawns, state-of-the-art lightning. A perfect venue for wedding, launching, and parties. Rajgharana and Jyoti Garden, a J.B.D. Banquets enterprise. J.B.D. Banquets enterprise.